दियो स्टुदेंट्स, वेलकम टू अल्टू दीस चानेल, फिला मने वीडियो स्टार्ट करिया पुर्भुरू सम्मस्तों कोटिये इंप्रुडेंट कथा, कि जो वीडियो आमें देख्या कुछ आऊँछे, वा डिस्केशन करूँछे, सही चाप्टर रहना होची All Things Bright and Beautiful एब ता सही तो सब्जेक्टिव कोश्चिन, वा फाइफ मार्करा कोश्चिन निष्चया तुम्हा परिख्यारे पडिवू, सो भेरी बेर इप्पोटन्ट वीडियो, एबग परिख्या दर्पनरु ही मों डिस्केशन करूछे, एबग सिलेक्शन कोश्चिन मों ध्या अप्प्र परिख्या दर्पनरु तुम्हें पढ़ी परिवो, ता परे तुम्हें मनुरु दू मिनिट परिवो, गुट्टे वड़े कोश्चिन निष्को एबग निचा खात्तारे तुम्हें लिखी प्राक्टिस करिवो, ठीक अचे, फास सुनें कि मनुरु कीवो, ता अबरे पुन जा निचे वड़े कोश्चिन निचे लिखे के प्रासंचा करी चांधी, अंसर आम्या गुट्टे वड़े सेटेन्स को पढ़ी बा, बनुरु कीवा, ता परे तुम्हें सम्हें जा प्राक्टिस करी पा। the poet preaches God in this world because he has made all things bright and beautiful the poet preaches God in this world एई दुनिया रे कभी भगवान कु प्रेज करिचन दि प्रशन सा करिचन दि because why he has made all things bright and beautiful ही देखा capital H ले खाइचित में मध्या capital H ले की वो काई की नहीं रिपोस्तु God भजया लाम फार्सलाइट कउप्रिट दुएट प्रेज गड इन दिस वर्ड कभी भगवान कु प्रशंचा करिचन दि एई दुनिया रे वाइविश्वरे because he has made all things bright and beautiful चे सबुजिंचा कु जड़य बंग सुन्दर करी तियाड़ी करिचन दि he has created the big and small creatures colorful flowers and tiny wings of birds से आवरी माद दियाई करिचन दि काना मन्रोखिवा big and small creatures बड़ा सान जीबो colorful flowers रंगिन फुलो and tiny wings अभुजो देना अफ बाट्स Pokemon करा he has created the big and small creatures colorful flowers and tiny wings of birds he has also created the purple headed mountains and the sunrise and the sunset अहुरी मद्धियाँ purple headed बाब्लु इस रेड लिलाविसलाल रंगर बाब जो पहारो हेट्टा बाट्टा purple headed ता कुछी तियारी करिचन दि sunrise and sunset से सबुगी तियारी करिचन दि बाब्लु आई से सबुगी ता कुछी he has also created the purple headed mountains and the sunrise and the sunset the cold wind that blows during the winter is God's wonderful creation येवाँ जो cold wind बहुची winter रेवा सितो रुतुरे तहाम अध्याँ भगवान करा पुटे चमतकार करिचन देखा wonderful spelling इट बूल लेखायाची तुमें करेक्शन करिवो W-O-N-D-E-R-F-U-L wonderful creation God who has created all these things in a very thoughtful way is really great भगवान जेकी अती सुन्दर चिन्ता करीकी ये महान पुर्थिवी करिदेश गरी चन्ती गडितली चन्ती तरमसे प्रभकुर्थरे महान कुश्चिन तिला आउथर पढ़ुजा अंसर अक्खी बंद करी भिला मने अक्खी बंद करी सुन अबनी जो मनरित अको गुण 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 है की कोहापें ट्राय करो ओके एगन आड एगन बारां बारा बढ़ा खात्तेरे प्रटिस कर निश्चे तो हाबरे मन्द ही जिवा जो जो वनकर आकुर ही जेएची से वनकर मध्यां बहुँ सुन्दर बारी में गुण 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 खी जो okay Number one question thila why does the poet praise God in this poem श्वना सुमाष्त अकी बनकर की The poet praises God in this world because he has made all things bright and beautiful he has created the big and small creatures colorful flowers and tiny wings of birds he has also created the purple-headed mountains and the sunrise and the sunset The cold wind that blows during the winter is God's wonderful creation. God who has created all these things in a very thoughtful way is really great. बुजी हुची? सेम्धिन नमबर टू आमें देखिवा. Why is the summer sun pleasant? कहीं की summer sun pleasant. इस मरुत्र रसुच्च कहीं कमें को pleasant लागुची, comfortable बा आराम लागुची. अंसर मन्रक की बाली, धिरे धिरे पौडुची बुजो होजे, आकि बन्त करी सुली की मन्रक हो. Summer comes after winter and it gives a great relief to the winter heat people. Summer बुजी नमबर टू कहा पराशे, चितर रुट पराशे में translate कोर लेकी बा. Summer comes after winter and it gives एबं इहां प्रदान करे a great relief. गोटे बहुत बड़ा मुक्ति प्रदान करे to the winter heat people, जो लुकमाने सित्ता सही धान्ती. ओके, आउधर कहुची, complete sentence टा. Summer comes after winter and it gives a great relief to the winter heat people. The summer sun is warm and comfortable in Ireland and provides a good time to enjoy. The summer sun is warm and comfortable in Ireland and provides a good time to enjoy. The poet belongs to this cold country. The poet belongs to this cold country. In his view, थांक मतरे, the summer sun is really enjoyable and pleasant. ग्रिष्मारुतुरे सुज्या हुचंती, आनन्द बुर्ना भा खरा हुचे, आनन्द दायका, एवं सुखी कर. Okay, very simple. Why is the summer sun pleasant? Summer comes after winter and it gives a great relief to the winter heat people. The summer sun is warm and comfortable in Ireland and provides a good time to enjoy. The poet belongs to this cold country. In his view, the summer sun is really enjoyable and pleasant. बुझी हुची बलाबने मुट अमेको बाराम बार कोईड़ा कुछी की एई चक्टोरू निश्ची त तुम्हार परिख्यारी कुष्चिना शीवो जाहेवी आठटी कुष्चिना अची एतिकी पड़िदेगी जाओ जीली तुम्हें आंसर करी परिख्यारी पुझी हुची बर्तमान नंबर थ्री आमें देखिवा समस्ते सही बली मन्रो किवा नंबर थ्री हुची वाय हाज गड़ गीवेन अस आई जांड लिप्स बेर इंपरान्ट कुष्चिन एडा सिलेक्शन रे दियाये ची तुम्हें जानी चा सिलेक्शन वीडियो जे देखिना तुम्हें पर आई बोटन वापर क्लिक कर की वाय हाज गड़ गेवन अस आइज अन्ड लिप्स बहगवान कहीं कियाम को आखे एबं उठा देचंती वरी सिंपल आन्सर गड़ हाज गवन अस आइज तु सी अल थिंस ब्राइट अड ब्युूटिफु भागवान को आखे देचंती lips to say how great the Almighty is. शे मध्यामकू ओठ देच्वांति आमें प्रसंचा करेया पाई बाई कोही बाई भगवान के ते महान. He has given us lips to say how great the Almighty is. In this poem, the poet says that he has given us eyes and lips to admire his greatness. यही कभी तरेत मैं मध्य लेकी परेवो in this poem All Things Bright and Beautiful, The poet says that He has given us eyes यामकू आखी देच्वांति आमें प्रसंचा करेवा पाई. Okay, answer बुझी ही ते बाई निचता आबरे, कहुची आके बांत करेच्वान के मान रखा. Why has God given us eyes and lips? Yes, answer हुची, God has given us eyes to see all things bright and beautiful. He has given us lips to see how great the Almighty is. In this poem, the poet says that He has given us eyes and lips to admire His greatness. Okay, number four बार्तवान आमें देखिवा, What do we enjoy around us? आमें आमों चत्र परसंचा कॉन सब उपभाव करुचू? Okay, answer, we enjoy many things around us. आमां चत्र परसंचा में बहुत गुड ये जिनिशा कु पभाव करुचे. Such as, कौन कौन जुम्तिकी, beautiful sunrise and sunset, सुन्दर, सुज्यत्य, सुज्यस्त, trees and flowers, कच्छा एभावं फुला, rivers and mountains, न दीभावं पहड़, birds and animals, पोख्खी एभावं पसु. इसे निश्टको आउथरे बुड़ुचे, we enjoy many things around us, such as, beautiful sunrise and sunset, trees and flowers, rivers and mountains, birds and animals, okay? We smell the fragrance of flowers. आमें फुलार सुगणध कु सुंगुचे. बभाश्नको आमें स्मेल कुरुचे, सुंगुचे. We smell the fragrance of flowers and feel the change of seasons. एभाँ रूतु परियोड़तुन कु अनभाब कुरुचे. We smell the fragrance of flowers and feel the change of seasons. We enjoy the sweet twittering of the birds. पोख्खी वानको राबो कु अमध्यामें बभा कुरुचे. Sweet twittering. मधुर राबो कु. Glowing colors of the flowers. पुलार चिक्चिक कुर्थिवा रंगो कु. Beautiful sights of the forest. सुन्दर दुर्शियराजी जंगल रो एंड माउंटेन्ज अबंग पहाड़ परवत्र रो अराउंड अस. आम्मों चात्र पार्शुरे. पुजियाला आउधरिक बोडुची विलामने मुडरू मनरुकीब. आपके बद करिशूना very easily मनरुहिवो. What do we enjoy around us? No.4 question तिला तिरोटी कुछी विलामने में इसक्रशन कोरिशाल लेनी? We enjoy many things around us such as beautiful sunrise and sunset, trees and flowers, rivers and mountains, birds and animals. We smell the fragrance of flowers and feel the change of seasons. We enjoy the sweet twittering of the birds, glowing colors of the flowers, beautiful sights of the forests and mountains around us. पुजियुची निश्ता आबरे तुम्हें खातार लेकिया को प्राक्टिस करिवा बर्तवान नम्बर फाइब आमें पड़िकी बनरुकीबार चद्दी. तुम्हें पर्थमा चारोटी बने रहुनाई, बालपला बनने होची तुम्हें आउथरे प्लेब्याक करिके मुळरू सुनी तीवा पिला बने किछे अस्ष्यवदार नाई, तुम्हें सब्बो बिले वेडियो देखी पारीवो, ओके? तो अरिच्ट आपरे सुनी ले मुणरोई बा, मुझानी चे, तुम्हें मोग थावा नी वो, नंबर फाईब, फाइब, फाइडर्स त माउंटेन टॉप लूक पर्पल, काहिंकि माउंटेन टॉप पहाडरो टॉप टा उच्छ पर्पल देखा जाए, आंसर, पर्पल मा ज During the sunset, सुर्जास्त समयरे, the sun सुर्जियो काष्ट्स रेड लाइट, कण करंती, ना लाल रंगर आलोको काष्ट करंती, बा, पदान गरंती, मनरुकिवा, During the sunset, the sun काष्ट्स रेड लाइट, the mountain tops are generally blue, अम जानी चे, mountain top आर उच्छ ता, साधरान तो निल रंगर, the mountain tops are generally blue, आज त The mountain tops are generally blue, as they are covered with trees, the rays of the setting sun fall on the mountain tops, the rays of the setting sun, एर अर अर्थ हुची, सुर्जास्त समयरे, सुर्जांकर किरण, fall on the mountain top, mountain top उपरे पडे, पहाडर उच्छ उच्छ उपरे पडे, and turn them purple, ये बंगताको purple करी दिये, बुजू उची, so the poet describes nicely as purple-headed mountain, सित्पाइं, सुंदर भावरे काभी बरुना करी चानती चे, mountain top उची, purple-headed, purple-headed mountain, very simple, बुजू उची, देखी पारीबा, आउधर पडुची मंदी समाश्च उणी बाकि बंद करी, Why does the mountaintop look purple? Answer, during the sunset, the sun casts red light. The mountaintops are generally blue as they are covered with trees. The rays of the setting sun fall on the mountaintops and turn them purple. So, the poet describes nicely as purple-headed mountain, okay? Number six, what does the poet say about the morning? Kabhi, सक्ड़ विसर काण कोई चानती, okay? The sun rises in the morning and the bright rays of the sun fall on the earth. उज़ उची, the sun सुर्जय सक्कड़े उधर वन्ती, यवँ ब्राइड रेज, यवँ उज़ कीरण सुर्जयां कराब द सुर्ण, फोलों द आर्थ प्रुथी ब्रिष्ट अपरे पडए, द आर्थ आन्द स्काई लूख ब्राइड, आकास यवँ प्रुथी भी, ब्रुथी ब्राइड अकास उज़ो दिखाजया, अक्कोड़िंग टू द पोईट, कोभी इंको कोहिवान सरे, the morning brightens of the sky after the sunrise, शुर्जस्त पोरे ब्राइड आप्र द सुन्राइड, कणवे न the morning brightens of the sky, सक्कड़ अकास कुच्च्वाम काई दी, ब्राइड अंसर पोधिवा, फट दस्ट पोईट से अभावर द मौनिग, अंसर द सौन राइजेस इन द मौनिग, अन्द ब्राइड अप्र द सौन फौन अन्द अर्थ, अर्थ अन्द द सौन लुक ब्राइड, एट लुक्स कॉरिवा नाई, जयतु आमरो प्रूराल अची सौब्चेक्ट, लुक ब्राइड टीक अची, अकरिग टू द पोईट, द मौनिग, ब्राइट अब द स्काय, आफ्ट द सौन राइज, एको आमें बारां बार सौन दिले, मौन राइज जीवा की चासे विदा नाई, नमब 7, ओके, फाट अज द पोईट से, एबाउट त टू सिजन्ग सुइन्टू अज्मर, विइंटर, एबंक सुमर भी सहरे, आमाको कभी कॉण कोई अचान्थी, फाट अज़ द पोईट से, अबाउट त टू सिजन्ग सुइन्ग अशन्मर, ऐंसर, परोना करिछांदी, as they are winter and summer, winter आओ summer, अधर कोईची the poet C.F. Alexander has mentioned two seasons in the poem, they are winter and summer, बजियाला, in winter cold wind blows, शित्त रुत्तुरे, आशित दिने cold wind, शित्त लापबन बहे, in winter cold wind blows, in summer the sun is pleasant, खरा दिने summer शिचिनरे sun, शुज्यां करो किरुणाम को आनांद दिये, in summer the sun is pleasant, the poet says so, as she belongs to Ireland, कभी एभली कोईचांदी, काई किना से Ireland रुविलांग गरुचांदी, Ireland देस्वरे तंगर जन्म, which is cold country, जोटा जोटे, सित्र देशा, थंडा देशा, in cold countries, moderate temperature prevails even in summer, बुज्योची, cold country मानां करे, आमरा moderate temperature थाए, सोही होते ताप मातरा थाए, जाकि summer देखा जया, prevails even in summer, okay, बुज्योची, summer रे, moderate temperature थाए, बैसी खरा, हुए नाया, आमर जोम्ती ग्रिस्मा प्रदाहन दे समानां करे, हुची, आमरा थाए, आउधर आउधर बुची, no.7, question रची, what does the poet say about the two seasons, winter and summer? answer, the poet C.F. Alexander has mentioned two seasons in the poem, they are winter and summer, in winter cold wind blows, in summer the sun is pleasant, the poet says so as she belongs to a land, which is a cold country, in cold countries, moderate temperature prevails even in summer, okay, so as my last question, no.8, all things very beautiful, रो, तुमरा परिक्षाद रपनुरही रिविजन चाली ची, समास्ते रिचता हावरे, मन्रेग देतीवा, तुथा विरिविजन होची, रेतो परिक्या कम देन रोहिला, how do you estimate God, okay, भगवान को क्यमते तमें, तुमना कोरिवाबा मापीवा भगवान कोण, okay, answer, in the poem, All Things Bright and Beautiful, C.F. Alexander praises the greatness of God, a poem, All Things Bright and Beautiful, रे, C.F. Alexander प्रशंचा कर रिचंती भगवान कर मौान अब दखु, पुजिवाला, in the poem, All Things Bright and Beautiful, C.F. Alexander praises the greatness of God, according to the poet, God has created all things and all creatures wisely and wonderfully, according to the poet, God has created, who has created, God, God has created all things and all creatures wisely and wonderfully, बिग्या भवाबरे यवाँ चमतकार भवाबरे, God has very nicely blessed us with beautiful and attractive sights, sweet and musical sounds, sweet smell and enjoyable feelings. भगवानमको एसोग सुन्दर जिन्साशिर बाद करीचांदी कान, beautiful and attractive sights, बोदुटी सुन्दर अकर्शनिया दुर्श्या, sweet and musical sounds, मधुर यवां सांगेतिका सब्द, sweet smell and enjoyable feelings. Okay, मधुर बासना यवां किछे उपवग्या, अनुभव. Okay, आउतर कोई ची, God has very nicely blessed us, बेस्वान आश्री बाद करीवा, God has very nicely blessed us with beautiful and attractive sights, sweet and musical sounds, sweet smell and enjoyable feelings. So, the poet says, God is great and He has created everything wise and well for us. सब्सक्राइब कभी कोई चंति, जब बागवान महान यवां से अंपई बहु सुन्दर यवां बहु शून्दर यवां बाला बाद जिन्स त्याडी करी चंति. आउतर आंसर पूटुची, कॉस्चिन तिला, How do you estimate God? Answer in the poem, All things bright and beautiful, C.F. Alexander praises the greatness of God. According to the poet, God has created all things and all creatures wisely and wonderfully. God has very nicely blessed us with beautiful and attractive sights, sweet and musical sounds, sweet smell and enjoyable feelings. So, the poet, sage, God is great and he has created all things wise and well for us. Okay? So, फिलावने, आमें आठोटी question discussion कर ले, All things bright and beautiful chapter, चुटार कि तुमरा फास्ट वोई ट्रीवां तुमरा बाराम बार कोहीची कि तुमरा मैटरिक एग्जामर एई चप्टर रूहीं, आमारा सब्चिक्टिव कुष्चीन निश्ची तुमरा बार कोटे आसी वो, जहांकि पांच मार्क पड़ीवो, आमें इचक्टर भला बरे पड़ीवा, निश्चा अबरे वीडियो तुम पहीं मुल लागी तिवो, जेते दिन अची परिख्या परचन तो इचक्टर को बाराम बारा पढ़ा, रिविजन करो, खातर लेखे प्राक्टिस कर, निश्चा अबरे पांच रूप पांच पाई परिवो, वीडियो केमति लागिला, निश्चा कमेंट करिवो, निश्चा फ्रेंड्स माना से तो स्यार करिवो, कुटे स्वेट लाइक दब, जहां अपलोड पते मोटिवेशन मिलीव, येवां जेव सब वीडियो आगोको आशाच पिलावाने इस सब्ताय विते तुमरो बहुत गुडे वीडियो अपलोड होईची डिल्ली प्रे गुट्टे गुटे वीडियो, येवां शेई वीडियो सोब तुम्बान अपलोड प्रे अपलोड करिवा अवस्टे करनाई जेतो आगुरू ही शारीची तो पोईटर वीडियो नुगा करिवा आशाला प्याटन ओके सुझावी होँ आमें प्रिपरेशन चार रखिवा समास्तमकर निच्छदाहर परिक् किची अथरकरी वीडियो मोँ अपलोड कोली भी नाइए के बे बर्शा अरम पर तुमान ने का पाई मोँ वीडियो अपलोड करिची एबे निच्था वरे वीडियो यूस्फुल हाबाँ वीडियो देखाँ थैंक्स वर वाचि इस वीडियो का ब्लेश यू की वच्छिए टेक्यार